बारिस के बाद आया सुर्य कुमार यादव और सुबमन गिल का तुफान टीम इंडिया ने 20 ओवर में जड़ दिये 210 रन नमस्कार दोस्तू स्वागत आपका एक बार फिर हमारे चैनल में पारत और नुजिलेंड के बीच दूसरा वंडे मुकाबला खेला जा रहा है चांपर बारिस की वज़े से इस मुकाबले को सिर्फ 20 ओवर का कर दिया गया इस 20 ओवर के मुकाबले में टेम इंडिय की तरफ से सुबमन गिल और सुर्य कुमार यादव ने नुजिलेंड के बले बाजू की गेनबाजी को उदेड कर रख दिया है तो इस विड़ो में दोनों बले बाजू की दमाकेदार बले बाजी की पूरी हाइलाइट हम आपको बताएंगे लेकिन दोस्तो उससे पहले आप इस सुर्य कुमार यादव को एक बैतरीन प्लेयर मानते है तो इस विड़ो को लाइक जरूर करें और साथ ही साथ अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाले तो चले दोस्तो जानते है आज के इस मुकाबले की पूरी हाइलाइट मुकाबले के सुराद से ही यानि की टोस्त से ही तो दोस्तो इस मुकाबले में टोस्त जीता नुज लेंड के कप्तान केन विल्यमसन ने और पहले केन बाची का फैसला किया, टीम इंडिया को बले बाजी के लिए आमन्तरित किया, पार्ती टीम की तरब से पारी की सुराथ करने उत्रे काप्तान सिकर्दवन और सुब्मान गिल, दोनों बलेबाजों ने टीम को काफी सांदार सुरात भी दिलाई लेकिन दोस्तों यहाँ पर सुबमन गिल के बले से सुरात थी तीन चोके बैतरीन देखने को मले लेकिन जब टीम का स्कोर मातर 22 रन था तबी आज के मुकाबले में पहली बार बारिस शुरू हुई तब तक सुबमन गिल ने 19 रन बना ले थी जब कि सिकरदवन ने 2 रन बना ले थे और टीम इंडिया का स्कोर 22 रन हो चुका था लेकिन यहाँ पर बारिस की विज़े से मुकाबले को रोकना पड़ा लेकिन दोस्तों इसके बाद लंपे इंतजार के बाद एक बार फिर मुकाबला सुरू हुआ मुकाबला सुरू हुआ तो यहाँ पर मुकाबला 29-29 ओवर का रहा लेकिन दोस्तों टीम इंडिया की तरब से सिकरदवन ने मुकाबले एक बार फिर सुरू होने की दूसरी ही गेन पर बड़ा सोट खेलने के चकर में अपना विकेट गवाया सिकर दवन इस मुकाबले में सिर्फ तीन रन बना कर पेवलेन लोट गे लेकिन दोस्तों उनके आउट होने के साथी क्रीस पर उतरे टीम इंडिया की तरफ से सुरे कुमार यादव सुरे कुमार यादव ने यहां पर समल कर बले बाजी करनी शुरू की दोनों बले बाज़ों ने टीम के स्कोर को 6 और की समापती तक 25 रनों तक पहुंचाया इसके बाद साथवे ओवर में सुरे कुमार यादव ने अपने बैतरीन चोके का आगाज लोकी फरगेसन की गेंड से किया लेकिन दोस्तों यह चोका बाई का था यानि की सुरे कुमार यादव के खाते में नहीं जुड़ा लेकिन इसके बाद सूरे कुमार यादों ने वेतरीन बलेबाची जारी रखी तो वहीं पर सुबमन गिल का आज आकरमक अंदास देखने को मिला जब आटवे ओवर की तीसरी गेन पर उन्होंने सांधर चका लगाया मेट हेंडरी की गेन पर और गेन को बॉंडरी लाइन के प लोकी फ्रीगेसन लेकिन लोकी फ्रीगेसन के इस ओवर में सिर्फ पाँच गेनों पर पाँचीर रन बड़ो पाई थी टीम इडिया लेकिन आखिरी गेन पर सूरे कुमार यादों ने सांधर चोका लगा कर इस ओवर में भी 9 रन बड़ो ले न्युजिलेंड की तरब से दसवा ओवर डालने आए ब्रेसवेल के इस ओवर में सांधर चोका लगाया बैतरी बलेबाजी करते वे सुपमन गिलने और इस ओवर में 9 रन बटोरे और टीम इंडिया का स्कोर 10 ओवर किसमापती के बाद 6 रन हो गया इसके बाद ब्रेसवेल एक और ओवर डालने आए लेकिन इस ओवर में सुर्य कुमार यादव उन्हें सांधर तरीके से बहतरी चका बटोरा इस चके के साथ इस ओवर में भी 9 रन आए और 12 ओवर किसमापती के बाद टीम इंडिया का स्कोर 8 रन हो गया जब कि दोस्तु सुर्य कुमार यादव ने लुक्यर फरगेसन की एक और गेन को बॉंडरी लाइन के पार बेज़ाते वे बाद रिंड चका बटोरा इस चके के साथ ही अप सुर्य कुमार यादव भी अपना आकरमक रुक अपना चुके थे वहीं पर लग्की फर्गेसन की इस ओवर की पांचवे गेन पर सुरे कुमार यादों ने एक और चौका जड़का टीम इंडिया का स्कोर 89 रनों तक पहुचा दिया लेकिन तबी दोस्तों एक बार फिर से बारिस कापी तेज तरीके से आगे और इस मकाबले को रोकना पड़ा जब दोस्तों दूसरी बार मकाबला रुका तब टीम इंडिया का स्कोर हो चुका था नवासी रन और पार्थी टीम के दरब से दोनों बले बाज पूरी तरह से सेट हो चुके थे चाहां सुर्य कुमार यादो के बले से तीन बैतरीन चके निकल चुके थे तो वहीं पर सुपमन गिल ने भी एक बैतरीन चका बटोर लिया था और टीम इंडिया का स्कोर नवासी रन हो चुका था तब तक सुपमन गिल 42 के नू पर 45 रन बना करना बात थे जबकि दोस्तु यहां पर संदार तरिके से सुर्य कुमार यादों ने भी 25 के नू पर 34 रन बना ले लेकिन मुकाबला कापी देर तक रुका और इसके बाद एक पर फिर मुकाबला सुरू हुआ तो यहां पर सिर्फ 20-20 ओवर का ही मुकाबला देखने को मिलने वाला था जिन में से दोस्तु 12.5 ओवर का मुकाबला तो समाप्त भी हो चुका था और टेम इंडिया ने सिर्फ 90 रन ही बनाई थे यानि की मुकाबले में अब सिर्फ 43 गेने ही बची थी लेकिन इस ओवर की आखिरी जो गेन बची वी थी उस पर सिर्फ एक ही रन लिया सुरे कुमार यादो ने और ओवर को समाप्त कर दिया लेकिन दोस्तों इसके बाद सुरे कुमार यादो की तूफानी बलेबाजी अगले ही ओवर में देखने को मिली जब ब्रेसफेल ओवर डालने आये तो उनके इस ओवर की पहली गेन पर उन्होंने सांदार चका बटो रहा तो वहीं पर दूसरी गेन पर बैतरी न्चोका और तीसरी गेन पर एक बार फिर छका लगा कर इस ओवर की तीन गेनों पर सोले रन बटोर लिया और टीम इंडिया का स्कोर भी सो रनों के पार पहुंच गया चपके दोस्तों इसी ओवर के आखरी गेन पर सुरे कुमार यादव ने एक और सांदार छका जड़ दिया तो वहीं पर इसका अगला ओवर डालने आये लकी फुर्गेसन के ओवर में सुपन गिल ने भी कमाल की बलेबाजी की सुरे कुमार यादव के साथ मिलकर और दोनों बलेबाजों ने संदार बलेबाजी करते वे इस ओवर में भी सौले रन बटोड लिये इस दोरान दोनों बलेबाजों ने संदार बलेबाजी करते वे अपना अरस तक पूरा कर लिया लेकिन अर्स तक के बाद सूर्य कुमार यादव का बला कुछ अलगी तरह के से चलता हुआ नजराया एक समय तक टीम इंडिया जहां सिर्फ 90 रनी बना पाई थी तेरे और किसमापती के बाद लगें अगले चार और में टीम इंडिया ने संदार परफॉमेंस करते वे 60 रन बटोड ले और टीम इंडिया का स्कोर पहुँच गया 150 रनों तक लेकिन दोस्तों इसमें सबसे बैतरी भूमी का सुर्य कुमार यादव की रही लेकिन इसके बाद सतरवे और में कमाल की बलेबाची की यहाँ पर सांदार बलेबाची करते वे सुबमन गिलने भी इस और में उनके बले से भी दो बड़े चखके देखने को मिले इनके इन दो चखकों की बदल़ टीम इंडिया का स्कोर 117 रनों तक पहुँच गया पर बैतरी दो चखके और इसके बाद अगली तीन गेनों पर उन्होंने दो दो रन लिये जबकि आखिरी गेन पर भी उनके बले से सांदार चखका देखने को मिला और जहां टीम इंडिया का स्कोर भी 210 रन पहुँच गया तो वहीं पर सुर्य कुमार यादों ने सांदार बलेवाजी करते वे इस मुकाबले में अपना सतक पूरा कर लिया उन्होंने अपनी सतकी पारी में मात्र सांदार परपॉमेंस करते वे 61 के नू का सामना किया जबके दोस्तों दूसरी दरप सुबमन गिल ने भी सांदार 90 रनों की पारी के लिए जिसके चलते टीम इंडिया का स्कोर 210 रनों तक पहुचा नुजिलेंड की टीम के सामने विशा लक्षे था और इस लक्षे का पीचा करने उधरी नुजिलेंड की टीम की दरब से पारी की सुरॉत करने उतरे डेविन कॉनवे और फिन एलन लेकिन दोस्तु आज के मुकाबले में टीम मिंडे की गेनबाजी का पीद धमदा रही चांपर पहले और में सांदार के इन बासी करते वे फिन एलन को पेविलिन बेज़ाट अर्सदीप सिंग ने रिसब पंत ने उनका काप्टी सांदार केज पकड़ा और भारती टीम को पहली सबलता पहले ही और में लग गई और यहां पर एक बड़ी खतरनाक बलेबास को पेविलिन बेज़ दिया आर्सदीप सिंग ने बारती टीम की इस मकाबले में अच्छी सुरात हो चुकी थी लेकिन इस अच्छी सुरात को और भी बैतर तरीके से दीपक चेहर ने पूरा किया जब उन्होंने अपने पहले ही औ और में डेविन कॉनवे को पेविलिन बेज़ कर बारती टीम को सिर्फ चेहर नो पर दूसरी सपलता दिला दी इसके बाद तो बारती गेनबाजों ने इस मकाबले पर दिरे दिरे से अपना सिकनजा कसना सुरू कर दिया और दोस्तों यहां पर डेरियल मिचल जो कि इस डाले और भारती टीम को तीन सपलताएं मिल गई इसके बाद तो भारती टीम के लिए इस मकाबले में पूरी तरह से पकड़ बन चुकी थी और दबाव में बलेबाजी कर रहे थे नुचले मकाबले की जीत के हीरो केन विलियमसन और टॉम लेथम दोनों बलेबाजों के भी इस सितर रनों की पाड़नेसिप जरूर हुई थी लेकिन इस सितर रनों की पाड़नेसिप तक पहुँचने के लिए इन दोनों बलेबाजों ने 65 गेनों का सामना कर लिया और यह मकाबला इनके हाथ से यही से निकल गया लेकिन आप इन दोनों बलेबाजों को एक उमीद थ की सांदार गिनबाजी के जल्दे एक ही ओर में इन दोनों बले बाजू को आउट कर दिया इनके आउट होने के बाद तो ए लगातार न्यूजिलेंड की टीम के विकेट किरते गए और न्यूजिलेंड की टीम निर्दारित 20 ओर में 9 विकेट के नुकसान पर सिर्फ 125 रन ही ब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें तन्यवाद